तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा 2018 एशियन गेम्स में कौन से टीम ने कौन सा मेडल हासिल किया है कबड्डी में, मेंस वुमेन्स दोनों में ही। तो चलिए खेलते हैं कबड्डी। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो मेरे अर्निंग्स जो कि 000 है। तो कुछ लोग हैं जो मुझे बोलते हैं कि मैं पैसे के लिए ये सब कर रहा हूँ और बहुत दिनों से मैं आप देख ही रहे हो कि मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करता हूँ और मेरे इनकम जो है 0 है। तो अगर मैं पैसे के लिए करता तो क्या मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करता, हर एक टॉपिक पे वीडियो अपलोड करता? नहीं करता। और बात करते हैं प्लेयरों की, तो दोस्तों कुछ कुछ प्लेयर है जिनको टीम इंडिया में नहीं लिया गया, उनमें से एक दो एक प्लेयर है जो कि जिनसे मेरी बात हुई है, वो उनका मानना है कि जो सिलेक्शन हुई है वो सही है, मल्लेश राजूलाल को लिया गया है वो ठीक है, एकदम सही सिलेक्शन की गई है। तो मैं मतलब उनसे पूछना चाहता हूँ, अगर वो मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो अभी भी अगर गहलोत के साथ, मतलब क्या बताऊँ, मैं कुछ कहना नहीं चाहता प्लेयरों के बारे में, अगर उनकी ही आपको तरफदारी करनी है तो आप कर सकते हो, लेकिन सच्चाई जो नहीं देख सकता, जो सच्चाई के साथ खड़ा नहीं रहता, वो मेरे नज़रों में और सभी के नज़रों में तो दोषी ही है। तो जो भी हो, अगर आप बहुत अच्छे प्लेयर हो तो उसका रिस्पेक्ट सभी करेंगे, लेकिन सबसे पहले है कि सच्चाई के साथ खड़ा रहना और बुराई के खिलाफ लड़ना। और आप लोगों के साथ तो मतलब करोड़ों लोगों का साथ भी है, तो मुझे नहीं पता क्यों डरते हैं। शायद उनको लगता है फिर से आएंगे और वापस से उनको बैठा देंगे, तो ये संभव ही नहीं है। लोग सब देखते हैं और लोगों के कान आँख सब खुले हैं। तो चलो यार, मैं आपको मेन टॉपिक बता देता हूँ कि किसने क्या मेडल लिए। तो दोस्तों यहाँ पे मेंस में पाकिस्तान और भारत को एक साथ ब्रॉन्ज मिला है। हाँ दोस्तों, ब्रॉन्ज मेडल के लिए कोई अलग से मैच नहीं होता है, सेमीफाइनल में दो टीमें जो हारती है उन दोनों को ही ब्रॉन्ज मिल जाता है। फिर दोस्तों यहाँ पे साउथ कोरिया फाइनल में ईरान से हार गई तो इनको सिल्वर मिल गया और ईरान को गोल्ड, जो कि 28 बरस बाद इंडिया के अलावा किसी और टीम को मिला है एशियन गेम्स में। फिर दोस्तों वुमेन्स की बात करें तो यहाँ पे चाइनीज़ ताइपे और थाईलैंड को मिला है एक साथ ब्रॉन्ज। और दोस्तों चाइनीज़ ताइपे एक डार्क हॉर्स है, मतलब बहुत ही अच्छा खेली है और किसी को उम्मीद नहीं थी इनसे इतना। फिर इंडिया को मिल गया है सिल्वर, जो कि एक थम्सअप है क्योंकि मेंस को मिला था ब्रॉन्ज, उसके बाद हम लोगों ने गोल्ड की तो आशा की थी वुमेन से, लेकिन सिल्वर मिला है, वो भी बहुत ही बढ़िया बात है। फिर दोस्तों यहाँ पे ईरान को मिला है गोल्ड, जो कि 28 बरस बाद वो ये की रिकॉर्ड फिर है। 28 बरस तो नहीं, तीसरी बार वुमेन्स की कबड्डी हुई है एशियन गेम्स में और हैट्रिक नहीं लगा पाए हमारे वुमन। फिर जो भी हो, दोनों मतलब हर एक टीम को, हर एक प्लेयर को कॉन्ग्रेचुलेशंस फ्रॉम kabaddi Guru team. और हाँ, इनकम नहीं होती, एक भी पैसा इनकम नहीं होता मेरा। और जो भी हो कबड्डी के लिए काम करता हूँ, कबड्डी के लिए काम करता रहूँगा। और अगर फ्यूचर में अगर इनकम हो भी तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ गलत है। अगर मेहनत कर रहा हूँ, अगर टाइम दे रहा हूँ, तो इससे अगर मुझे कोई इनकम भी होती है तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई बुराई है। क्योंकि प्लेयर भी प्रो कबड्डी में जब खेलते हैं 3 महीना अपना टाइम देते हैं तो उनसे पैसा भी लेते हैं। तो पैसा तो सभी के लाइफ में इम्पोर्टेंट है। अगर आपके लाइफ में इम्पोर्टेंट नहीं होता तो क्यों आप लेते, आप सन्यासी बन जाते, आप ऐसे ही काम करते, ऐसे ही खेलते। जो भी हो, दिल से रिस्पेक्ट है हर एक प्लेयर के लिए, दिल से प्यार है कबड्डी के लिए, इसीलिए काम करता हूँ और इसीलिए वीडियोस बनाता हूँ, ना कि पैसों के लिए, जैसे कि आप सभी को मैंने प्रूफ्स दे दिए। तो यार वीडियो देखते रहिए, पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको लगता है पैसे के लिए क्यों करता हूँ तो सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए बाय बाय। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, और कबड्डी के अपडेट्स इस तरह ही पाते रहने के लिए कबड्डी गुरु यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और कबड्डी से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें सोशल मीडिया पे पूछ सकते हो, नीचे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम तीनों के ही लिंक्स है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ।